एक बार एक गुरू अपने सारे सिस्टे को लेके नदी किनारी इसनान के लिए जा रहे होते हैं जब वो इसनान कर रहे होते हैं वहां से एक मुसाफिर गुजरता है और रुक कर गुरुजी से सवाल करता है गुरुजी मैं इस गौव में नया हूँ क्या आप मुझे बता सकते हूं यहां के लोग कैसे हैं तो गुरुजी मुसाफिर से एक सवाल करते हैं आप यह बताओ जिस जगह से आप पहले आये हो उस जगह के लोग कैसे हैं तो मुसाफिर बोलता है जिस जगह से में पहले आया हूँ वहां के लोग बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे लोग एक दुसरे को बिल्कुल भी सौपोर्ट नहीं करते थे चोड़ी लड़ाई जगड़ा गाली गोलोज करते थे मतलब दिन भर लड़ते रहते थे गुरुजी लगे करते हैं यहां के लोग भी काफी उसी टाइप के हैं काफी हर तक यानकी काफी लोग लटते रहते हैं है गाले-घवरोज करते हैं यहां तो पह रहने बिल्कुल मजा तो गुरु ची दुबारे से सवाल उनसे पूछते हैं जिस जगह से तुन पहले आये हो उस जगह के लोग कहसे थे तो वो मुसाफिर कहता है जिस जगह से मैं आया हूँ वहां के लोग बहुत अच्छे थे वहां के लोग सारे एक साथ मीजूल के प्रेम के साथ रहते थे सारे सारे लोग एक दूसरे को सपोर्ट करते थे मतलब पॉजिटिव इंबारोमेंट था तो गुरु कहते हैं यहां के लोग भी काफी अच्छे हैं सारे लोग एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं मतलब पॉजिटिव इंबारोमेंट हैं सारे लोग एक दम प्रेम पुर्वक रहते है तो वो मुसाफिर ये बात सुनके वहाँ से चला जाता है तो वहाँ वह सारे बात अब्जॉब कर रहे होते हैं और एक सिस्य वहाँ से हिंमत करके गुरुजी से सवाल पुछता है गुरुजी आपने एक मसाफिर को कुछ और दुसरे मसाफिर को कुछ और क्यों कहा तो गुरुजी reply देते हैं आप जिन्दगी में वैसे लोग को एट्रैक करते हो जैसे आप होते हो ये बात हमेशा याद रखना गुरुजी अपने सारे सिस्टे को कहते हैं अगर आप चोड बनते हो, तो आपको सारी लोग चोड ही दिखेंगे, सारी लोग आपको चोड ही मिलेंगे, लेकिन अगर आप दिल से सौपोर्टिव नेचर की इंसान बनते हो, तो आपको सारी लोग सौपोर्टिव नेचर की इंसान ही दिखेंगे, सारी लोग आपको अच् यह वर्ल्ड है यह वर्ल्ड बिल्कुल नूट्रेल है यह से आप होते हो वर्से पीपल को आप एट्रैक करते हो if you want to change people around you, you must change yourself first so इसी के साथ मैं आपको अगरे वीडियो में मिलता हो तिले टाइम इस्टे इस्पायर गया एक सेमिनार में जहां लोग सारे मैड उसने पड़ी थी किताब